चाहें आप competitive exam के student हों या फिर किसी board exam के या वीडियो हर student के लिए अतिमहत्पूर्ण है इसे आप पूरा आवस्य देखना तो हेलो दोस्तों स्वागत है आपका make easy, take easy YouTube चैनल में दोस्तों आज के इस छोटे से वीडियो में हम कुछ महत्पूर्ण और प्रसिद लेखकों कभियों के उनके उपनाम के बारे में यानि कि उन्हें किस अनिनाम से जाना जाता है इसके बारे में जानेंगे तो दोस्तों वीडियो बहुत ही जवर दस्थ होने वाला है इसे अनतेक पूरा अवश्च देखें तो चलियो दोस्तों शुरू करते है तो दोस्तों सबसे पहले जो हमारे लेख और कभी है वो है सहयाद इबराहिम और दोस्तों सेयद इबराहिम को किस आने नाम से जाना है यानि कि सेयद इबराहिम का उपनाम क्या है तो इसका अंसर है रस्खान यानि कि सेयद इबराहिम का जो उपनाम है जो दूसरा नाम है वो है रस्खान अब दोस्तों इसमें देखने वाली बात ये है कि जितना सेयद मुख्य नाम प्रसिद्ध नहीं है उतना तो इनका उपनाम प्रसिद्ध है रस्खान आपने रस्खान को ज्यादा पढ़ा होगा ज्यादा लिखा देखा होगा सैद इबराहिम बहुत कम तो दोस्तों जहां रस्खान का जो मुख्य नाम है जो इनका ओरिजिनल नाम है वो है स तो इसका अंसर है आद कवी, यानि कि बालमी को आद कवी के नाम से भी जाना जाता है, इसके बाद में जो हमारे अगले कवी हैं वो हैं नंददास, तो नंददास को किस अन्य नाम से जाना जाता है, यानि कि नंददास का उपनाम क्या है, तो इसका अंसर है जडिया कवी, य लेकिन सायद हम में से कई लोग तुलसीदास के उपनाम के बारे में नहीं जानते होंगे तो तुलसीदास के कई उपनाम है तो कौन-कौन से इनके उपनाम है जरा देखते हैं तो तुलसीदास का पहला उपनाम है कवी सिरोमड और इनका दूसरा उपनाम है मानस का हंस और इनका एक और उपनाम है वो है लोक नायक और एक और उपनाम है वो है हिंदी का जाती कवी यानि कि तुलसिदास जी को कवी सिरोमड मानस का हंस लोक नायक हिंदी का जाती कवी आध इन नामों से भी जाना याता है तो बहुत ही important fact है आप इनको जरूर नोट कर लेना दोस्तों इसके बाद में हमारे जो अगले कवी है वो है केसबदास तो केसबदास का जो उपनाम है वो है कठिन काब का प्रेत और दोस्तों ध्यान ने question इस तरीके से भी घुमा के भी पूछा जा सकता है कि कठिन काब का प्रेत किसे कहा जाता है तो इसका उत्तर होगा केसबदास दोस्तों इसके बाद में हमारे जो अगले कवी है वो है मतिराम तो मतिराम का जो है उपनाम वो क्या है पुराने पंत के पतिक तो मतिराम को पुराने पंत के पतिक नाम से भी जाना जाता है दोस्तों इस प्रकार की जानकारी अधिकतर किसी को नहीं होती है आपके दोस्तों लोग इन में से आधे लेखक कभियों के उपनाम नहीं जानते होंगे तो आप इस वीडियो को देखते रहे और एक एक पॉइंट लिखते भी रहे और अपने दोस्तों से ये वीडियो सेर भी करना है अंत में तो दोस्तों इसके बाद में हमारे जो अगले कवी हैं वो हैं अमीर खुसरो और इनका जो उपनाम है वो है हिंदुस्तान की तूती तो हिंदुस्तान की तूती किसे का जाता है अमीर खुसरो को दियान नहीं दोस्तों कॉस्टन किसी भी प्रकार से पहुचा जा सकता है दोस्तों इसके बाद में हमारे जो अगले कवी हैं वो हैं विद्यापति तो विद्यापति के वी दो बहुत ही अच्छे उपनाम है तो इनका पहला उपनाम है मैथिल कोकिल और इनका दूसरा जो उपनाम है वो है अभिनव जैदेग तो दोस्तों इसके बाद में हमारे जो कवी आ रहे हैं वो बहुत ही प्रसिद्ध हैं बहुत ही फेमास हैं तुलसी दास की तरह इनको भी हम सब लोग जानते हैं तो वो कभी है सूरदास तो दोस्तों जिस तरीके से तुलसी दास प्रसिदे थे तो तुलसी दास के भी कई उपनाम थे तो इनके भी कई उपनाम है तो जरा देख लेते हैं कि सूरदास के कौन-कौन से उपनाम है यनि कि सुर्दास किस अनिनाम से भी जाने आते हैं तो सबसे पहले है अस्ट छाप का जहाज तो ये तो आप जानते हैं ये तो कामन है तो अस्ट छाप का जहाज सुर्दास जी को ही कहा जाता है और पुस्ट मारक का जहाज ये भी सुरदा जी कोई कहा याता है इसके बात में जो इनका अगला उपनाम है वो है खंजन नयन और एक और इनका उपनाम है वो है भावा धिपती क्या है भावा धिपती और इनका एक और उपनाम है सबसे महत्पून उप्णाम है इनका वह है बात्सलरस समराट और दोस्तों इनका बात्सलरस समराट इनका उपणाम कैसे पढ़ा क्योंकि इन्होंने सुरदास जी ने अपनी सारी किर्तियों मेंılar इन्होंने जितने भी छन्द दोहा लिखे है्ए उन्में बास्लरस की प्रधां और घनानंद का जो उपनाम है वो है प्रेम की पीर का कवी और इनका एक और उपनाम है वो है साच्छातरस्मूर्थ यानि कि घनानंद जी के भी दो उपनाम है एक तो है प्रेम की पीर का कवी दूसरा है साच्छातरस्मूर्थ और दोस्तों घनानंद के बाद में हमारे जो अ अंसर है यह आप हमें कमेंट करके बताएंगे दोस्तों भारतन हरिस चंद अयोद्या सिंग उपाद्याय मैथली सरड़ गुप जैसंगा प्रसाद माखनला चतुर बेदी हरिवन सराइबच्चन समसेर बादो सिंग भियोगी हरी डंक्टर नगेंद रामिला सर्माई टीसी लाइक करें शेयर करें फैलादो सभी गुरूप में और कमेंट करना मत बुलना हम मिलेंगे एकले वीडियो में दन्युक्त